जय हिंद साथियों, सभी भाइयों को पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। साथियों, बैंकिंग एग्जाम में एक्सर्विसमैन भाइयों का डाटा काफ़ी कम मिल पाता है और एग्जैक्ट कट ऑफ कोई भी नहीं बता सकता, लेकिन साथियों पिछले साल के आधार पर लगभग कट ऑफ का अंदाज़ा लगाया जा सकता है, जिसमें कि दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस में हम एक्सर्विसमैन कट ऑफ के बारे में बात करें तो यूपी में उनचास पॉइंट पाँच ज़ीरो रही थी दो हज़ार बीस में और दो हज़ार इक्कीस में रही थी तिहत्तर पॉइंट पाँच ज़ीरो। हरियाणा में दो हज़ार इक्कीस में बहत्तर, दो हज़ार बीस का डाटा है नहीं। राजस्थान में दो हज़ार बीस में रही थी छप्पन पॉइंट दो पाँच और गुजरात में रही थी बावन पॉइंट दो पाँच, दो हज़ार इक्कीस में रही इकहत्तर पॉइंट पाँच ज़ीरो। एम पी में दो हज़ार बीस में रही थी बाईस पॉइंट पाँच ज़ीरो और दो हज़ार इक्कीस में रही थी बयालीस। केरला में दो हज़ार इक्कीस में seven zero point two five cut off रही थी। तमिलनाडु में दो हज़ार बीस में पच्चीस। ये साथियों क्योंकि डाटा थोड़ा कम मिल पाता है, जो अवेलेबल है, जो मुझे मिला है, मैं उसी के आधार पर बता रहा हूँ। अब हमारे बहुत से भाई आ, कमेंट करेंगे कि दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस में इतना डिफरेंस कैसे हो गया। तो साथियों यह सब I B P S के नॉर्मलाइजेशन का असर है, क्योंकि जो अटेम्प्ट क्वेश्चन थे, जो मेरी बात हुई है एक्सर्विसमैन भाइयों से, उसमें जो अटेम्प्ट क्वेश्चन के आधार पर अगर मैं आपको बताऊं, जिन भाइयों के पैंतीस अटेम्प्ट थे उनका स्कोर हुआ था छप्पन पॉइंट पाँच ज़ीरो, उनचास अटेम्प्ट वाले भाई का हुआ था sixty five point five zero, fifty attempt वाले भाई का seven zero point two five, fifty four attempt वाले भाई का seventy three point five zero, fifty seven attempt वाले भाई का seventy four point seven five. यानी कि I B P S ने एक्स सर्विसमैन भाइयों को नॉर्मलाइजेशन में बीस मार्क्स का डिफरेंस दिया है। अब ये क्यों दिया है, कैसे दिया है, यह I B P S ही बता सकता है। मुझे भी इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है, लेकिन हम नंबर ऑफ क्वेश्चन अटेम्प्ट के आधार पर ही कुछ आइडिया लगा सकते हैं। आइए जानते हैं दो हज़ार बाईस में I B P S R R B office assistant exserviceman category की क्या रहेगी कट ऑफ। साथियों दो हज़ार इक्कीस में जो हमारी वैकेंसी रही थी वह रही थी सिक्स सेवन नाइन फोर। अब जो हमारा कट ऑफ रहने वाला है यूपी, राजस्थान, गुजरात और उत्तराखंड, ये हाई कट ऑफ वाले स्टेट हैं। उत्तराखंड में भी दो हज़ार इक्कीस में बहत्तर रहा था कट ऑफ। तो इनमें जो एक्सर्विसमैन भाइयों के अटेम्प्ट क्वेश्चन हैं वो फिफ्टी टू फिफ्टी फाइव। यहाँ पर मैं अटेम्प्ट क्वेश्चन बता रहा हूँ, ना कि आपके नॉर्मलाइजेशन मार्क्स, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का I B P S का पता नहीं है किस आधार पर करेगा, लेकिन अगर आपने इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं तो आपके चांस हैं।
अब बात करते हैं एम पी, तमिलनाडु और तेलंगाना की। तो यहाँ पे वैकेंसी थोड़ी ज़्यादा है, इसलिए कट ऑफ काफ़ी डाउन रहने के चांस हैं। तो फोर्टी टू फोर्टी फाइव जिन भाइयों ने अटैम्प्ट किए हैं उनके मेंस में बैठने के चांस हैं। अदर स्टेट में फोर्टी फाइव टू फिफ्टी। साथियों ये मैं अपने अनुभव के आधार पर बता रहा हूँ और कुछ एक्स सर्विसमैन भाइयों से बात भी हुई है, थोड़ा ऊपर नीचे हो भी सकता है। और आपका शिफ्ट का लेवल क्या है सबसे बड़ी बात, ये इस पर भी थोड़ा सा मैटर करेगा, क्योंकि जो सेवन्थ अगस्त में जो थर्ड शिफ्ट थी वो थोड़ी हार्ड थी, तेरह अगस्त में थर्ड और फोर्थ थोड़ी सी मॉडरेट थी, फोर्टीन अगस्त में फर्स्ट शिफ्ट भी मॉडरेट थी। शिफ्टों में जिन भाइयों के दो या चार क्वेश्चन अटैम्प्ट कम हैं उन भाइयों को भी चांस है। तो साथियों ये एक छोटी सी जानकारी थी। आशा करता हूँ कि एक्स सर्विसमैन भाइयों का I B P S R R B office assistant pre cut off का थोड़ा बहुत डाउट क्लियर हुआ होगा। आगे भी बैंकिंग एग्जाम के बारे में आपको जानकारी देता रहूँगा। धन्यवाद, जय हिंद।